तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। इसका नाम है ड्रोन टेक, मेरा नाम है भरत और आज इस वीडियो के अंदर हम जो है अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक trimmer की। तो ये जो trimmer है इसका नाम है nova NHT-1046। इसके अंदर 2-3 तरह के मॉडल्स आते हैं। ये वाला मॉडल जो है मैंने परचेज़ किया है क्योंकि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है अदर मॉडल्स के कंपैरिजन में और बजट जो है वो भी बहुत ही कम है। तो इसको मैंने ख़रीदा है फ़्लिपकार्ट की सेल में सिर्फ 300 रुपये की प्राइस पर, और इतने कम प्राइस पर जो है ये सबसे सस्ता trimmer आपको मिल जाता है। तो इसको जो है अनबॉक्स करके देखते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या जो है ख़ास फीचर्स मिलते हैं, क्या आपको इसे परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं। तो बॉक्स पैकिंग जो है वो काफ़ी अच्छी दी गई है, लगता ही नहीं है कि कोई 300 रुपये का प्रोडक्ट आपको जो है हाथ में मिला है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है फेस और स्टाइल दोनों के लिए जो है ये काम कर सकता है। इसके अलावा परफेक्ट बियर्ड आप जो है बना सकते हो, इससे काफ़ी अच्छा जो है इसका डिज़ाइन और यहाँ पर फ़ोटो दी हुई है। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको बिना वायर लगाए भी जो है यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करते हैं वो सब अभी मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है 4 कलर ऑप्शंस दिखाई देते हैं, इस तरह से जो है दिए हुए हैं। पीछे जो है आपको डिज़ाइन वगैरह दे रखे हैं, कौन कौन से आप डिज़ाइंस जो है इससे बना सकते हैं, हेयर कट कर सकते हैं, शेव कर सकते हैं और अदर पार्ट्स के जो है वो आप जो है ट्रिमिंग वगैरह कर सकते हैं, हाथों के, पैरों के, उन सब चीज़ों को भी आप जो है ट्रिम करने के लिए इसको यूज़ में ले सकते हो। अब जो है इसको चार्ज करने के लिए कितना टाइम लगता है, तो इसमें जो है एक सेल लगता है जिसको चार्ज करने के लिए आपको जो है 8 घंटे इसको यूज़ करना होता है, यानी चार्ज पे लगाना होता है और 8 घंटे लगाने के बाद जो है 30 मिनट के लिए ये काम करता है। और इसका आगे का जो पोर्शन है उसको आप साफ़ भी कर सकते हो पानी के साथ, लेकिन पीछे का पोर्शन पानी के साथ साफ़ नहीं करना है वरना वो ख़राब हो सकता है। इसके अलावा इसके अंदर जो है स्किन फ्रेंडली trimmer जो है ये दिया गया है और वर्ल्ड वाइड इसका जो है यूसेज होता है, ऐसा कंपनी कहती है। तो इसको जो है हम अनबॉक्स करते हैं और ऊपर जो है लिखा हुआ है कि यूज़ करने से पहले आपको जो है इसको 8 घंटे चार्ज कर लेना है बैटरी को, वरना बैटरी की परफॉर्मेंस जो है ख़राब हो सकती है। तो चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने इसको अनबॉक्स कर लिया। सबसे पहले आपको बॉक्स के अंदर जो है एक मैनुअल मिलती है जिसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स दी हुई है जो आप बना सकते हो बियर्ड की, उन चीज़ों के बारे में यहाँ पर बता रखा है। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है बता रखा है कि आपको कौन सा लुक चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप इसको यूज़ कर सकते हो। 0 लुक चाहिए या फिर आपको 6 mm का लुक चाहिए या 9 mm का लुक चाहिए, तीनों तरह के लुक्स जो है आप बना सकते हो और अपनी बियर्ड को शेव कर सकते हो। और इनकी जो रेंज है वो भी इन्होंने बता रखी है और अंदर भी जो है अलग अलग तरह से इसको बता रखा है आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हो और क्या क्या आपको मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर और प्रोडक्ट्स क्या क्या मिलते हैं वो देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर जो है एक तो ब्रश मिलता है आपको इस तरह का, जिससे आप जो है trimmer को साफ़ कर सकते हो। इसके अलावा आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट तरीके के मेजरमेंट्स मिलते हैं बॉक्स के अंदर, तो वो भी जो है मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो 3 मेजरमेंट्स जो है आपको मिलते हैं बॉक्स के अंदर, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। और 3 mm, 9 mm इस तरह से जो आपको 3 मेजरमेंट्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं।
3 mm, 9 mm और 6 mm, 3 मेजरमेंट आपको मिलते हैं। बाकी ज़ीरो लुक के लिए आप इनको बिना लगाए भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर जो है आपको एक तेल की शीशी दी गई है। इसका कोई ख़ास यूज़ तो नहीं है, बट कभी कभार चाहो तो आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि जो trimmer है उसकी शेव उतनी अच्छे से नहीं हो पा रही तो इसको लगा करके जो एक बार आप चालू करके छोड़ सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर जो है आपको एक सेल दिया गया है। अब सेल जो है ये उतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं है, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो कहीं पे भी किसी कंपनी की ब्रांडिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी। नॉर्मली बस लिखा हुआ है 600 mAh 1.2 volt. तो ये जो है एक कमी लगी है मुझे इस सेल की, और ये सेल जो बहुत ही लाइट वेट है। अब अगर मैं कंपेयर करूँ, मेरे पास एक और सेल है जो कि है ड्यूरा सेल की तरफ से आता है, और इस सेल का जो वेट है वो बहुत ज़्यादा है अगर मैं कंपेयर करूँ तो। और इसकी जो mAh है वो ऑलमोस्ट डबल है, 1300 mAh के आसपास ये आता है। ये 600 है और ये 1300 है। ये 30 मिनट्स चलती है फुल चार्ज करने के बाद, और आप इमेजिन कर सकते हो कि ये कितनी देर चलेगी। आराम से 1 घंटा जो है ये चलने वाली है ड्यूरासेल की बैटरी। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप इसको जो है अपने घड़ी वगैरह में लगा लें या किसी और पर्पज़ के लिए काम में ले लें, और इसको जो है आप यूज़ कर सकते हैं ड्यूरासेल की बैटरी को। और ये वाली भी मेरे पास रिचार्जेबल बैटरी है, इसका जो चार्जर है वो लगभग 250 रुपये का आता है। तो आप इसको जो है 1000 बार इस सेल को यूज़ कर सकते हो। तो मुझे लगता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। इसके अलावा एक और सेल का जो है मैं आपको बताता हूँ, ये वाले सेल भी मैंने परचेज़ किए थे, तो आप इनको भी यूज़ कर सकते हो चाहो तो। ये जो सेल हैं इनकी क्वालिटी भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। 1000 mAh के एक सेल है, तो इनको भी आप आराम से 45 to 50 minutes use कर सकते हो इस trimmer में, और बाकी अदर पर्पसेस के लिए भी आप इनको यूज़ कर सकते हो। तो ये जो सेल है इसको आपको लगातार यूज़ में लेना होगा, यानी कि 8 घंटे पहले इसको आपको चार्ज करना होगा, उसके बाद जो है आप trimmer को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आपको जो है ये चार्जिंग के लिए केबल दी गई है, नॉर्मल केबल है, तो इसको आप लगा दीजिए और 8 घंटे के लिए अपने trimmer को छोड़ दीजिए चार्ज होने के लिए। अब इसके बाद जो है लास्ट आइटम देख लेते हैं, वो सबसे मेन है जो कि हमारा trimmer. तो अगर मैं बात करूं trimmer की क्वालिटी की, तो trimmer की क्वालिटी जो है मुझे सही लग रही है, कोई बुराई नहीं है trimmer की क्वालिटी में। यहाँ पर कोई फिल्म वगैरह तो नहीं चढ़ी हुई है इसके ऊपर, और डिज़ाइन वगैरह भी ठीक ठाक मिल जाता है आपको इस पर। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है यूज़ किया हुआ है, बट पता नहीं, हो सकता है। यहाँ पर जो एक बार इसको खोल करके देख लेते हैं तो ठीक लग रहा है, क्वालिटी तो ठीक है इसकी। पीछे जो यहाँ पर एक सेल लगाना है आपको, मैं एक बार लगा के भी आपको जो है दिखा देता हूँ। तो ये जो सेल है यहाँ पे फिट हो जाता है आराम से। और उसके बाद यहाँ पर जो है ऑन ऑफ का बटन है, ये जो है बटन है, जब आप चार्ज पे लगा देंगे तो यहाँ पर लाइट जलती है, ये लाइट इंडिकेटर है। तो यहाँ पर ऑन ऑफ करके अगर हम देखें तो ये सेल मुझे लगता है बिल्कुल काम नहीं कर रहा है इस वक्त। दूसरा सेल लगा के देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर जो है सेल मैंने लगा दिया। अब एक बार मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ कि कैसा इसका साउंड वगैरह आता है और कितना फास्ट जो है ये वर्क करता है। तो यहाँ पर एक बार ऑन कर लेते हैं इसको। तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट जो है ये वर्क कर रहा है और इसकी जो पावर है मुझे काफ़ी अच्छी लगी मोटर की। तो साउंड वगैरह जो है काफ़ी तेज़ आता है इसके अंदर। और यूज़ करके भी एक बार देख लेते हैं, हाथ के जो है बालों को एक बार शेव करके देखते हैं कैसा जो है ये परफॉर्म कर रहा है। तो काफ़ी अच्छे से जो है क्लीन कर देता है ये और कोई भी दिक्कत जो है मुझे देखने को नहीं मिली। आराम से जो है यूज़ कर सकते हो आप इसको। बस जो मैंने चीज़ बताई है कि आप जो है इस सेल को यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ड्यूरासेल जो है ज़्यादा देर तक आप इसको यूज़ कर पाओगे। एक बार फुल चार्ज करने पे आप लगभग 3 बार शेव कर सकते हो इससे। और बाकी आप डिपेंड करता है आप कितना टाइम लगाते हो। एक बार लगातार यूज़ करोगे तो 10 मिनट में आप आराम से फुल शेव कर सकते हो इससे। तो ये जो trimmer है मेरे हिसाब से वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है और इस प्राइस रेंज में आप ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट कर भी नहीं सकते हो। 300 रुपये अगर आपका बजट है, अगर आप एक स्टूडेंट हो, बजट कम है आपका, तो डेफिनेटली आप इसको परचेज़ कर सकते हो, ट्रायल ले सकते हो कैसा ही लगता है। और एक बार जो है मैं आपको इसको कनेक्ट करके भी दिखा देता हूँ, जो इसके साथ जो है दिए गए हैं ये एक्स्ट्रा, तो इनको कैसे लगाना है। तो यहाँ पर जो है पहले इनको ऐसे फंसाना है और नीचे से जो है इसको दबा देना है। तो पहले पीछे से फंसाना है और उसके बाद यहाँ से प्रेस कर देंगे तो ये जो है फिक्स हो जाएगा। उसके बाद आप जो है इनको यूज़ कर सकते हो। तो प्रोडक्ट जो है काफ़ी अच्छा है, इसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह भी जो है मुझे काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है, साइड में लाइट इंडिकेटर आपको मिल जाता है, पीछे की तरफ चार्जिंग पोर्ट है, यहाँ पर एक बैटरी लगानी होती है। और बिल्ड क्वालिटी वगैरह मुझे काफ़ी सही लगी है जिस प्राइस पर ये आ रहा है। वेट भी काफ़ी अच्छा है, ग्रिप भी बहुत अच्छी लगी मुझे हाथ में पकड़ने में। तो डेफिनेटली आप इस प्रोडक्ट के साथ जो है जा सकते हो, वैल्यू फॉर मनी है। मैं इसको 5 में से जो है 3.5 स्टार दूंगा, क्योंकि आगे का रिलायबिलिटी मुझे पता नहीं है। अगर सही चला तो 4 स्टार, नहीं तो 3.5। तो देखते हैं कैसा परफॉर्म करता है ये। इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो पसंद आया, कोई भी आपको क्वेश्चन है, कमेंट है, तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।